आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि concrete ke bhaotik gud क्या है, physical property of concrete क्या है। तो physical property of concrete के चार पार्ट हैं। पहला है उसकी सामर्थ्य, दूसरा है टिकाऊपन, तीसरा है सुकार्यता और चौथा है सघनता। सामर्थ्य यानी स्ट्रेंथ, टिकाऊपन यानी ड्यूरेबिलिटी, सुकार्यता यानी वर्कबिलिटी, सघनता यानी कंसिस्टेंसी। तो concrete ke bhaotik gud चार हैं। इन गुणों का संक्षिप्त वर्णन निम्न है। concrete के कुछ अन्य bhaotik gud की विस्तृत चर्चा अध्याय आठ में की गई। आगे अध्याय आठ में हम उसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं concrete की सामर्थ्य के बारे में। तो सिविल निर्माण कार्यों में अधिकतर सीमेंट concrete सादा व प्रबलित इस्पात इस्तेमाल की जाती है और इसकी संपीड़न सामर्थ्य पर भी विचार किया जाता है, क्योंकि concrete की तनन सामर्थ्य संपीड़न सामर्थ्य का 10 से 15 प्रतिशत ही होती है, यानी concrete की तनन सामर्थ्य कम होती है और संपीड़न सामर्थ्य अधिक होती है। अतः सादा सीमेंट concrete का उपयोग उन्हीं संरचनाओं में किया जाता है जिन पर केवल संपीड़न बल कार्यरत हैं। संपीड़न सामर्थ्य के आधार पर भारतीय मानक ब्यूरो ने concrete को अनेक ग्रुप व ग्रेड में बांटा है, जिनका वर्णन अगले अनुच्छेद में किया गया है। सीमेंट concrete की सामर्थ्य को प्रभावित करने वाले मुख्य कारण निम्नलिखित हैं। पहला है concrete के संघटक की किस्म तथा सामर्थ्य। दूसरा है जल सीमेंट अनुपात। जो concrete के सामर्थ्य को प्रभावित करते हैं वो हैं पांच कारक हैं। जल सीमेंट अनुपात हो गया, संघटकों का अनुपातन हो गया, concrete की कुटाई हो गई, concrete की तराई यानी एग्रीगेट हो गया, वाटर सीमेंट रेशियो हो गया, प्रोपर प्रोपर्शनिंग हो गया और कंपैक्शन हो गया, क्यूरिंग हो गया। अब हम बात कर लेते हैं सबसे पहले टिकाऊ। पहला तो हमारा सामर्थ्य हो गया, अब हम बात करते हैं टिकाऊ। सीमेंट concrete में उत्तम गुण का सीमेंट तथा मिलावा प्रयोग करके तथा उत्तम जल सीमेंट अनुपात अपनाकर भली भांति मिलाकर पूर्ण कुटाई तथा तराई करके इसे चिर अस्थाई यानी अनंत काल तक बनाए रखा जा सकता है। दोषपूर्ण सीमेंट तथा कमजोर मिलावे से तैयार concrete निम्न श्रेणी की होती है। concrete के रंध्रों में पानी, लवण, गैस आदि घुस जाने से तथा तापक्रम के बार बार परिवर्तन पर concrete का शीघ्र अपघटन होने लगता है। नंबर तीसरे की बात करें सुकार्यता। तो सुकार्यता या सुका सुकार्यता concrete का वह गुण है जिसके कारण तैयार सुघट्ट concrete बगैर पृथक्करण अथवा निस्रवण यानी सेग्रीगेशन और ब्लीडिंग के सुगमता से कार्यस्थल पर प्रयोग किया जा सके। सरल भाषा में इस प्रकार हम कह सकते हैं, concrete जो फर्मे में सभी कोनों तक स्वयं आसानी से बहते हुए पहुंच जाए और इसकी कुटाई हो सके, सुकर concrete कहलाती है।
सुकर concrete कहलाती है। concrete की सुकारता इसमें मिलाए गए पानी की मात्रा पर निर्भर करती है। concrete में जितना अधिक पानी होगा उतना ही वह अधिक सुघट्ट होगी और आसानी से बिछाई जा सकेगी, परंतु जल सीमेंट अनुपात से अधिक पानी उपलब्ध होने पर concrete की सामर्थ्य घट जाती है। ज़्यादा पानी मिलाने पर concrete की सुकारता बढ़ जाती है, लेकिन उसकी सामर्थ्य घट जाती है। concrete की सुकारता बढ़ाने के लिए मिलावे का उच्च उपयुक्त श्रेणीकरण मिश्रण विधि तथा कुटाई काफ़ी सहायक सिद्ध होती है। concrete मिश्रक व कंपक का प्रयोग करने पर सख्त प्रकार की concrete भी भली भांति मिलाई तथा बिछाई जा सकती है। विस्तृत वर्णन आगे चार में किया गया, अध्याय चार में। अब हम बात कर लें concrete की सघनता। तो concrete का द्रव के रूप में बहने की प्रवृत्ति को सघनता कहते हैं, ठीक है। इसको इंग्लिश में कहते हैं कंसिस्टेंसी। concrete में जिस कदर अधिक पानी होगा उतनी ही सघनता या गाढ़ापन उतना उतनी ही कम होगी। सघनता या सुखारता concrete के दो संबंधित तत्व हैं। concrete की सघनता या सुखारता ज्ञात करने के लिए अवपात सलम परीक्षण किया जाता है, जो अनुच्छेद 4.6 में हम आगे डिस्कस करेंगे। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।